आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है तो अगर आप अध्यापक न्युक्ति के लिए रामपुर जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल सही वीडियो है एक्चुली होता क्या है जब हम कहीं नहीं जगे जाते हैं तो हमारे सामने मुश्किल यह आती है कि में पता नहीं होता की ओफिस कहां पड़ेगा और हमें सही माइने में जाना कहा हैं लोगों से पूर्टे रहते हैं और नहीं जागे पर जाकर इसमें बहुत टाइम खराब हो तो रामपूर में अगर आपकी काउंसलिंग या टीचर की कभी अभी या फिर नेक्ट टाइम में कभी भी किसी की रामपूर में काउंसलिंग हो तो रामपूर आप जब जाएंगे तो मेर्ट से जाने जाते समय दिली से जाते समय लेफ्ट एंड पर मुणने पर आपको रा आपको मुश्किल से आधा किलोमेटर चलने के बाद में सिद्यात पर बेशिक शिच्छा अधिकारी का कारेल दिखाई देगा और यहीं पर आपकी अध्यापक न्युक्ति की काउंस्लिंग होती है रामपूर नवाबों की नहगरी कहलाती है रामपूर एक रियासती आपने इतियास में पढ़ा भी होगा रामपूर नवाब के बारे में तो बहुत अच्छा शहर है तो यहाँ पर आकर आप बेशिक शिक्चा अधिकारी के कारेले में जाएंगे और यह आपका बेशिक शिक्चा अधिकारी का कारेले आने वाला है राइट चैंड पे मैं आपको थोड़ा स्लो करके दिखाता हूँ यह आपका बेशिक शिक्चा अधिकारी कारेले लेकिन यहाँ से आपको कोई कट नहीं मिलेगा गाड़ी आपको और अभी 200 मिटर आगी लेकर जानी होगी और वहाँ से आपको यूटन लेना होगा चाहे तो आप चोरहे से भी यूटन ले सकते हैं लेकिन यह बीच में आप कोई कट मिल जाएगा इस कट से आप यूटन लेंगे तो आपको चोरहे तक गाड़ी नहीं चला कर लिजानी पड़ेगी यह कट आगया आप इससे यूटन लेंगे यह यूटन आपको तब लेना जब आप दिल्ली, मेरट और हापुड मुरादाबाद की साइट से रामपुर आ रहे हैं तब आप अंदर आकर यह कट ले लिया इस यूटन से अब आप वापस आएंगे और यहीं पर आपकी अध्या पर नियुक्ति की काउंसलिंग होगी यहाँ पर आने के बाद आपको उल्टे हाथ पर आप देखेंगे आपके बाएंगे हाथ पर लेफ्ट साइड में बेसिक शिक्षा दिकारी का कारेल है और आज हम लोग भी यहाँ पर काउंसलिंग के लिए आए हुए है तो यह कारेल है आपका बेसिक शिक्षा दिकारी रामपुर का और यह आप देख रहे हैं यह इसकी पार्किंग का लीजिए यहां कोई सुल्क नहीं है पार्किंग का वीडियो को आगे भी सेर करें जिससे कि यहांने वालों को आने में कोई मुश्क्लिया परिस्टानी नहीं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कुर फाइनली यह जगा है जहां देहा पर निवतिकी काउंसलिंग होती है और जैसा कि आप देख रहे हैं हो भी रही है